दोस्तों, आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपर्स लिमिटेड ने 6 फरवरी 2023 यानी कि कल ही अपने स्टॉक स्प्लिट की रिकॉर्ड डेट फिक्स कर दी है। मैंने इस स्टॉक स्प्लिट पर पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, आप ऊपर आई बटन को क्लिक कर इस स्प्लिट की पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को जरूर देखें। इस शेयर स्प्लिट में कंपनी अपने इक्विटी शेयर्स की फेस वैल्यू को दस रुपये पर इक्विटी शेयर से घटाकर एक रुपये पर इक्विटी शेयर करने वाली है। तो इस शेयर स्प्लिट का रेशियो वन इस टू टेन है। तो अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के एक शेयर होंगे तो वो दस शेयर में कन्वर्ट या स्प्लिट हो जाएंगे। तो रिकॉर्ड डेट में आपके पास जितने भी शेयर होंगे आप उसे दस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपके पास उतने शेयर्स हो जाएंगे। कंपनी ने इस शेयर स्प्लिट की रिकॉर्ड डेट 22 फरवरी 2023 फिक्स की है। तो ये शेयर 22 फरवरी 2023 को ही स्प्लिट होगा, क्योंकि इस शेयर की settlement T plus one basis पर होती है। तो अगर आप शेयर स्प्लिट का फ़ायदा उठाना चाहते हैं या शेयर स्प्लिट वाले शेयर्स चाहते हैं तो आपके लिए इस शेयर की लास्ट बाइंग डेट 21 फरवरी 2023 है। और अगर आप इस कंपनी के एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं और आप शेयर स्प्लिट वाले शेयर चाहते हैं तो आपको अपने शेयर को 21 फरवरी 2023 तक होल्ड कर रखना होगा, तभी आप इस शेयर स्प्लिट के लिए एलिजिबल होंगे। अगर हम लोग इस शेयर के करंट मार्केट प्राइस जो दो सौ सतहत्तर रुपये है इसे कंसिडर करें तो शेयर स्प्लिट होते ही इस शेयर का प्राइस सत्ताईस रुपये सत्तर पैसे हो जाएगा। यहाँ मैंने इस शेयर का करंट मार्केट प्राइस आपको समझाने के लिए उदाहरण के तौर पर लिया है। शेयर स्प्लिट के बाद इस शेयर का प्राइस क्या होगा ये शेयर स्प्लिट से पहले वाली क्लोजिंग प्राइस पर डिपेंड करेगा, यानी कि 21 फरवरी 2023 के क्लोजिंग प्राइस पर डिपेंड करेगा। तो दोस्तों, 22 फरवरी 2023 जो इस शेयर का एक्स स्प्लिट डेट है, उस दिन इस शेयर के प्राइस में आपको प्री ओपनिंग में ही लगभग 90% की गिरावट या प्राइस एडजस्टमेंट दिखेगा। तो आपको इसे बिल्कुल घबराना नहीं है, क्योंकि ये कोई गिरावट नहीं होगी, ये एकमात्र प्राइस एडजस्टमेंट ही होगा। मैंने आपको पहले भी बताया है कि शेयर स्प्लिट एक न्यूट्रल एक्शन है, इसमें ना ही कंपनी के वैल्यूएशन में कोई चेंज होता है और ना ही शेयर होल्डर्स की होल्डिंग की वैल्यू में कोई चेंज आता है। कंपनी शेयर स्प्लिट अपने शेयर की लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए करती है। तो दोस्तों, इस शेयर स्प्लिट के बाद आपके पास नंबर ऑफ शेयर्स तो बढ़ जाएंगे, लेकिन इस शेयर का प्राइस प्रोपोर्शनेटली गिर जाएगा। और शेयर स्प्लिट के बाद चूंकि इस शेयर के प्राइस में शार्प करेक्शन होगा तो इस शेयर की लिक्विडिटी भी बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।